अस्सलाम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है advantage and disadvantage of free exercise. ठीक है, ये टॉपिक भी मैंने kinesiology की बुक से लिया है जिसका नाम है the principle of exercise therapy. उस जो हमारी बुक है उसका ये chapter 5 है और उसकी ये कंटिन्यूशन है। इससे पहले जो मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें भी मैंने chapter 5 को ही डिस्कस किया था, जिसमें Active Movements और उसकी क्लासिफिकेशन के बारे में मैंने बताया था और क्लासिफिकेशन में Free Exercise को डिस्कस किया था। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके वीडियो को देख लेना। फिर हम टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे ये कहूँगी, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और आपने आ, को ये वीडियो पसंद आए तो आपने ज़रूर लाइक ज़रूर करना है। ठीक है, अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं एडवांटेज क्या है Free Exercise के। Free Exercise का मैं थोड़ा बहुत रिव्यू दे देती हूँ। Free Exercise में क्या है कि पेशेंट जो है उसको किसी असिस्टेंट और रेजिस्टेंट की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन जो वो कोई मूवमेंट कर रहा होता है खुद ही वो मूवमेंट कर रहा होता है और उसमें उसको उस पर सिर्फ एक ही फोर्स लग रही होती है ग्रेविटी की, और वो आसानी से वो खुद मूवमेंट कर सकता है। अब एडवांटेज में भी आपको समझ आ गई होगी Free Exercise में क्या है कि पेशेंट जो है वो आसानी से डिपेंड कर सकता है, एक्सरसाइज पेशेंट पे डिपेंड करता है सब कुछ। ठीक है, इसमें एडवांटेज में यही है कि सब कुछ पेशेंट पे ही डिपेंड करता है। पहला एडवांटेज ये है कि once a patient has mastered a technique of the performance and is aware of the purpose, it depends on the patient to practice when and where he pleases. इस पॉइंट में ये बताया गया है कि जब पेशेंट जो है वो उस टेक्निक को सीख लेता है और उसको समझ आ जाती है कि टेक्निक का जो हम ये परफॉर्म कर रहे हैं या जो मूवमेंट कर रहे हैं उसका पर्पस क्या है, अगर मैं ये मूवमेंट करूँगा तो उससे मुझे क्या फ़ायदा मिलेगा, तो वो क्या करता है कि वो पेशेंट पे ही डिपेंड करता है कि वो जब वो सीख लेता है तो उस पेशेंट पर डिपेंड करता है कि उसने कब और कैसे ये प्रैक्टिस करना है, घर पर जाके कैसे और कब करना है, जब भी वो कंफर्टेबल हो। ठीक है, दूसरा पॉइंट ये कि it helps the patient to cure himself and need no longer rely on other for this purpose. और इसका इस पॉइंट का मतलब ये है कि पेशेंट जो है इस एक्सरसाइज को करने से खुद ही अपने आप को क्योर कर सकता है, ठीक कर सकता है। अब मैं जैसे एग्जांपल दूंगी, अगर हम मेरे पास एक पेशेंट आया है तो मैं अब उसको कोई एक्सरसाइज बताती हूँ तो हम उसको होम प्लान देते हैं कि आपने सुबह पाँच टाइम ये करना है, फिर शाम को आपने पाँच टाइम करना है, रात को आपने पाँच टाइम ये एक्सरसाइज करनी है। ठीक है, अब वो क्या, तो हम उसको ये भी बताते हैं कि आप ये एक्सरसाइज करेंगे तो आप ठीक हो जाएंगे, ठीक है, आपको ये आपका ये मसला सॉल्व हो जाएगा। अब घर जाके पेशेंट जो है वही एक्सरसाइज घर जाके उसी टाइम के मुताबिक करता है, सुबह भी करता है, शाम को भी करता है और रात को भी करता है। वो क्यों करता है? ताकि वो उसको समझ आ आ गई है कि मैं अगर ये एक्सरसाइज करूँगा तो मैं सही हो जाऊँगा। तो इसका यही एडवांटेज है, वो घर जाके खुद जाके खुद घर पे जाके ये मूवमेंट आसानी से कर सकता है और अपने आप को ठीक कर सकता है। और उस इस एक्सरसाइज में सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि उसको किसी की ज़रूरत नहीं होती, वो आराम से खुद एक्सरसाइज कर सकता है। It depends on patient desire to use exercise for home practice और नॉट। और इसमें ये है कि पेशेंट पे ही डिपेंड करता है कि वो एक्सरसाइज को होम प्रैक्टिस, जो एक्सरसाइज है वो होम होम प्रैक्टिस में करे या ना करे, मतलब घर पे भी एक्सरसाइज करे करे या ना करे, ये पेशेंट पे ही डिपेंड करता है। फिर Disadvantage of free Exercise ये है कि they frequently make insufficient demand on patient neuromuscular system to elicit the maximum response required for the rapid redevelopment and reinforcement of weak muscle. ठीक है, अब क्या होता है कि कोई भी हम मूवमेंट करते हैं तो क्या होता है कि हमारा जो स्टिमुलस है वो जाता है हमारे ब्रेन तक और ब्रेन से हमारे पास ब्रेन से हमारे पास रिस्पॉन्स आता है और वो मूवमेंट परफॉर्म कर लेते हैं। ठीक है, अब कोई मेरे पास पेशेंट आता है उसके वीक मसल्स हैं, ठीक है, अब हम हमने क्या करवाना है कि उसकी रीडेवलपमेंट करवानी है या री करवानी है। अब रीडेवलपमेंट का क्या मतलब कि उस वीक मसल में हमने जान लेकर आनी है, तो मैं कोई मूवमेंट करवाऊंगी पेशेंट को या वो करेगा तो ही उसमें वो वीक मसल है ठीक हो सकता है। ठीक है, लेकिन इस एक्सरसाइज में का डिसएडवांटेज यही है कि वो जो स्टिमुलस है वो इतना इतना इनसफिशेंट होता है कि वो ब्रेन तक उसका सिग्नल जाता नहीं और वो फिर रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होता नहीं है इतना मैक्सिमम। ठीक है, क्योंकि पेशेंट जो है वो एक्सरसाइज इतने अच्छे से नहीं कर पाता जो कि ज़रूरत होती है, एक उस ज़रूरत होती है कि ये वाली मूवमेंट अगर वो वीक मसल के लिए हमने उसको करवानी है वो एक्सरसाइज, तो क्या होगा कि वो उतना इतनी वो उसके पास स्टिमुलस नहीं होगा, इतनी उसके पास एनर्जी नहीं होगी कि वो मूवमेंट कर सके। तो फिर दूसरा पॉइंट ये है कि when there is a muscular imbalance, compensatory rather than normal pattern of movements may be used unless movements are clear carefully taught and supervised. इसका मतलब ये है कि मस्कुलर इम्बैलेंस का मतलब है, समझो, इसका मतलब है कि जब भी आ, हमारी पूरी बॉडी में मसल्स हैं, ठीक है, अब क्या होता है कि आ, अगर एक ऑपोजिट साइड है उसके रिलेटिव हमारे पास एक साइड में अगर मसल्स में मसला या हो जाता है, जैसे कि साइज़ या स्ट्रेंथ में मसला हो जाता है, तो क्या होता है कि मस्कुलर इम्बैलेंस हो जाता है। ठीक है, तो पेशेंट क्या करता है, उसको मसल्स मस्कुलर इम्बैलेंस में उस, उस अगर उसको मस्कुलर बैलेंस है एक साइड पे, जैसे कि मुझे इस हैंड में है, मेरे जो ये राइट हैंड है इसमें मुझे मसला है, मसल पेन है, तो क्या करूँगी मैं, तो मैं कंपनसेटरी मूवमेंट करूँगी। मतलब कि अगर मुझे इसमें पेन हो रहा है तो मैं क्या करूँगी, इस, इस ये अगर मुझे फ्लेक्शन करने में मसला हो रहा है तो मैं क्या करूँगी, ये वाली मूवमेंट करूँगी नहीं, तो मैं कोई और मूवमेंट तलाश करूँगी, मैं इस हाथ का इस्तेमाल करूँगी जो कि मेरा ठीक है। ठीक है, ये कंपनसेटरी मूवमेंट है कि मतलब कि पेशेंट को अगर कोई मसला है तो वो दूसरी कोई मूवमेंट, पेन फ्री मूवमेंट जो है वो स्टार्ट करना शुरू कर देता है, जबकि उसको नॉर्मल पैटर्न जो है, अगर मुझे इसमें पेन है तो मुझे यही वाला हाथ अपना हिलाना चाहिए, इसमें ही मूवमेंट करनी चाहिए ताकि जो है इसका मसला सॉल्व हो। लेकिन क्या होता है, पेशेंट जो होते हैं वो इस पेन फ्री मूवमेंट करना शुरू हो जाते हैं और फिर क्या होता है कि सारा जो उनका मूवमेंट पैटर्न है वो ख़राब हो जाता है। ठीक है, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही है कि इसमें पेशेंट जो होता है वो उसको अगर हम सुपरवाइज ना करें या उसको हम वो मूवमेंट ना सिखाएं तो क्या होता है कि वो सारी कंपनसेटरी मूवमेंट्स जो होते हैं वो करना शुरू हो जाता है और जो सारा मूवमेंट पैटर्न है वो ख़राब हो जाता है। Patient who have suffered brain damage और unable to initiate movement can not cooperate in doing this exercise until their performance has been facilitated and voluntary control has been established. अब जो पेशेंट जिनको ब्रेन डैमेज है और जो कि मूवमेंट नहीं कर सकते, जैसे एक स्ट्रोक के पेशेंट है वो मूवमेंट कर ही नहीं सकते। वो क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि उनका जो वॉलेंट्री कंट्रोल है वो स्टैब्लिश नहीं है। वॉलेंट्री कंट्रोल मतलब कि जो पेशेंट के अन, अपने अंदर कंट्रोल में होती हैं मूवमेंट्स वो खुद कर नहीं सकते। तो क्या होता है, वो क्यों नहीं कर सकते? आ, वो जब वो करेंगे नहीं तो क्या होगा, वो एक्सरसाइज को भी आ, में भी जो है कॉपरेशन नहीं दिखाएंगे। ठीक है, क्योंकि उनका वॉलेंट्री कंट्रोल स्टैब्लिश नहीं है। क्या पहले हमें उनका वॉलेंट्री कंट्रोल स्टैब्लिश करना पड़ेगा, फिर जाके वो ये Free Exercise कर सकते हैं सब। तो जो ब्रेन डैमेज और जो कि इनिशिएट नहीं कर सकते मूवमेंट, उस उनमें क्या होता है कि ये वाली एक्सरसाइज वो उनके लिए फ़ायदा उनको नहीं पहुँचाएंगे। ठीक है, फिर हम टेक्निक्स देख लेते हैं, Free Exercise की टेक्निक क्या होती है। सबसे पहले क्या होता है कि हमें the starting position is selected. पहले हमें जो है स्टार्टिंग पोजीशन उसको सिलेक्ट करना है। स्टार्टिंग पोजीशन जो होता है कि उसका भी एक टॉपिक है, इंशाल्लाह हम वो भी पढ़ेंगे। स्टार्टिंग पोजीशन बहुत तरह की होती है, हर एक्सरसाइज की एक स्टार्टिंग पोजीशन होती है, स्टैंडिंग, हैंगिंग, सिटिंग, और उसकी एक टेक्निक है। जैसे आपने स्टैंडिंग में क्या करना है, अगर आपने स्टैंडिंग सेलेक्ट किया है तो आपने अपने फीट को ऐसे वाइड रखना है, अपने हाथ को आपने सीधा रखना है, अपने शोल्डर्स को ऐसे रखना है। ठीक है, आपने वो मूवमेंट सेलेक्ट कर ली, ठीक है, आपने वो पोजीशन सेलेक्ट कर ली और फिर पेशेंट को आपने सिखानी भी है कि आपने ऐसे ये वो पोजीशन मेंटेन रखनी है ताकि जो उसका पोस्चर का जो एफिशिएंसी है पोस्चर वो मेंटेन रहे, कि उसका पोस्चर डिस्टर्ब ना हो। ठीक है, फिर हमारे पास दूसरा पॉइंट है कि इंस्ट्रक्शन इज गिवन। फिर हम पेशेंट को जो है वो इंस्ट्रक्शंस देते हैं और इस तरीके से देते हैं ताकि जो पेशेंट है उसका इंटरेस्ट डेवलप हो और वो फिर कोऑपरेट करे। ठीक है, उसका दिल करे ये एक्सरसाइज करने का। ठीक है, हमने इंस्ट्रक्शन ऐसे देनी है। फिर थर्ड है कि the speed at which exercise is done depend on the effect required. मतलब इसका मतलब है कि हर एक्सरसाइज का एक इफेक्ट होता है। ठीक है, अब स्पीड हमने वो चूज़ करनी है जो जो कि हमें इफेक्ट चाहिए एक्सरसाइज से। जैसे कि एग्जांपल है, अगर हमें रिलैक्सेशन चाहिए, ठीक है, वो एक्सरसाइज करने से हमें रिलैक्सेशन चाहिए तो हम स्पीड को स्लो रखेंगे ताकि हमें रिलैक्सेशन मिले। मोस्टली क्या होता है कि पहले हम स्लो से स्टार्ट करते हैं और फिर हम पेशेंट से कहते हैं जो कि उसकी नेचुरल रिदम है उस पर वो एक्सरसाइज कर सकता है। ठीक है, मोस्टली जो नेचुरल रिदम होती है हम पेशेंट से कहते हैं वही चूज़ करें क्योंकि Free Exercise है, पेशेंट अपनी मर्जी से करता है। फिर हमारे पास duration of exercise depend very largely on the patient capacity. जो ड्यूरेशन है एक्सरसाइज का, जो टाइम है वो डिपेंड करता है कि पेशेंट की कैपेसिटी क्या है, ठीक है। हम मोस्टली कहते हैं कि थ्री बाउट्स ऑफ प्रैक्टिस होती है हर एक्सरसाइज के लिए, three bout of practice is enough, ठीक है। उसमें लेकिन हम कहते हैं कि आप थोड़ी थोड़ी ब्रेक ले सकते हैं या कोई और एक्टिविटी कर सकते हैं ताकि आप थके नहीं और आपकी जो एक्सरसाइज है वो आराम से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास टेक्निक थी। इससे आगे जो टॉपिक है इफेक्ट ऑफ एक्सरसाइज, उसका मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी। तो आपने अगर इससे रिलेटेड कोई भी मुझसे सवाल करना हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आप मुझे ये भी बताएगा कि मुझे और कौन से टॉपिक पे वीडियो बनानी चाहिए, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। और अभी तक के लिए इतना ही। Thank you so much.